नमस्कार, Uttar Matric Scholarship 2020-21 और 2021-22 की काफ़ी सारे स्टूडेंट की जो स्कॉलरशिप है वो उनके अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुई है। तो स्कॉलरशिप है जो कब तक आएगी, यानी जो इसका बजट है इस महीने कितना बजट आया है। साथ ही दोस्तों 2020-21 और 21-22 के जो स्टूडेंट हैं उनके स्कॉलरशिप प्रोफाइल में यानी कि जो स्टेटस है ऑडिट ट्रायल में कौन कौन से ऑप्शन आ रहे हैं। जैसे कि मान लो आप यहाँ पर देख सकते हो पेमेंट सैंक्शन का ऑप्शन आ रहा है। साथ ही में यहाँ पर स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूट बता रही है, काफ़ी सारे स्टूडेंट को है जो if not credit और प्लीज़ वेट का ऑप्शन आ रहा है। साथ ही किसी को एफसी कोड चेंज का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो बजट है वो इस महीने कितना आया है और 2020-21 और 21-22 के जो स्टूडेंट हैं जिनकी स्कॉलरशिप अभी डिस्ट्रीब्यूट बता रही है या फिर उनके अकाउंट में नहीं आई है, तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन है दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले आपको बता देता हूँ कि दोस्तों राजस्थान समाज कल्याण विभाग की जो स्कॉलरशिप आपको मिलती है इसके रिगार्डिंग दोस्तों मैं आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट इस चैनल के माध्यम से देता रहता हूं। लेकिन आप में से कई सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो वीडियो के नीचे आकर आधी अधूरी जानकारी देखने के बाद जो ऐसे ऐसे कमेंट करते हैं जिससे कि दोस्तों यहाँ पर मेरे मेरा जो मोटिवेशन है वो डाउन होता है, यानी कि मेरा मन नहीं करता है कि आपको है जो इन्फॉर्मेशन दी जाए, वीडियो बनाया जाए स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग। तो प्लीज़ आपसे निवेदन है, अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो एक अच्छा कमेंट कर दीजिए, अदरवाइज आप जो एक बैड कमेंट करते हैं वो कमेंट आप प्लीज़ मत कीजिएगा, ठीक है। और अगर आपको इस चैनल पर स्कॉलरशिप की जानकारी सही नहीं लगती है तो आप चैनल को है जो छोड़ सकते हैं। दोस्तों मेरा हमेशा प्रयास रहता है कि स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है या फिर आपको जो भी प्रॉब्लम आती है उसका मैं यहाँ पर है जो सॉल्यूशन करूँ। दोस्तों मैं इसके रिगार्डिंग है जो जो भी आ, समाज कल्याण की जो ऑफिशियल पोर्टल है उस पर अपडेट आती है। इसके अलावा मैं मेरे अकॉर्डिंग है जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके है जो आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाने की कोशिश करता हूं। लेकिन आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो बैड कमेंट करते हैं, तो प्लीज़ आपसे निवेदन है बैड कमेंट ना करें, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ 2022-23 के फॉर्म भरे जा रहे हैं। आप लोग मेरे चैनल पर वीडियो है जाकर देख कर है जो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि 2020-21 और 2021-22 यानी कि प्रीवियस सेशन की जिनकी भी स्कॉलरशिप बकाया है, जिनकी मान लो 2021-22 की जो 40% आ रखी है, किसी की 60% नहीं आई है। इसके अलावा 2020-21 खास करके काफ़ी सारे स्टूडेंट की बकाया स्कॉलरशिप है, यानी डिस्ट्रीब्यूट बता रखी है लेकिन अकाउंट में नहीं आई है, तो उनको क्या करना है दोस्तों यहाँ पर सबसे जो मेन पहली प्रॉब्लम आ रही है वो है पेमेंट सैंक्शन। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो इनका है जो 28 सितंबर 2021 को पेमेंट सैंक्शन हो रखा लेकिन अभी तक अकाउंट में नहीं आया। इसके लिए दोस्तों आप क्या करें, आपको है जो अपनी अकाउंट डिटेल यानी कि जो बैंक डिटेल है उसको आप है जो अपडेट रखें और साथ ही में है जो पेमेंट सैंक्शन हो रखा है तो आप एक सौ इक्यासी यानी राजस्थान संपर्क पर कॉल करके वहाँ पर है जो एक शिकायत डालें, ठीक है। दूसरा यहाँ पर आप देख सकते हो application revert due to registration fail at PFMS।
ये दोस्तों काफ़ी सारे स्टूडेंट को बीच में प्रॉब्लम आई थी, लेकिन यहाँ पर जिन स्टूडेंट है जो अपनी बैंकिंग डिटेल सही करवा ली, और साथ ही में दोस्तों यहाँ पर है जो ये क्यों आ रहा है, ये जो PFMS portal है उसके सिस्टम में है जो इश्यूज की वजह से आ रहा था, ठीक है। तो आपके भी ये दिखा रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना, बैंक डिटेल आपको अपडेट रखना है, स्कॉलरशिप आपके है जो आ जाएगी। तीसरा यहाँ पर जैसे कि मैंने बता दिया आपको स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूट बता रही है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ कुछ नहीं करना, अपनी बैंकिंग डिटेल को अपडेट रखना है। खास करके दोस्तों यहाँ पर तीनों में मैंने बता दिया कि आपकी जो बैंकिंग डिटेल है वो आपको अपडेट रखना है। चौथा यहाँ पर आप देख सकते हो स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूट बता रही है, सेम प्रॉब्लम है, if not credit wait for next update, यानी कि आपको ये दोस्तों क्या है कि जो पोर्टल है एक साथ मान लो अपडेट जो अपडेट होता है स्कॉलरशिप क्रेडिट करने के लिए, तो जिन स्टूडेंट का मान लो बिल जनरेट हो रखा है, स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूट होना है, उसका भी है जो क्या है कि पेमेंट सैंक्शन के टाइम है जो स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूट का दिखा देता है, ठीक है। तो इसमें जो नेक्स्ट अपडेट आएगा तब आपकी स्कॉलरशिप है जो मान लो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट दिखा रही है तो वो क्रेडिट कर दी जाएगी। यहाँ पर पांचवा ऑप्शन आप देख सकते हो, काफ़ी सारे स्टूडेंट को यहाँ पर मेन प्रॉब्लम आ रही है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। यहाँ पर अपना खाता विवरण बदलें या खाता संख्या या फिर आईएफएससी कोड के आ, कारण है जो मान्य नहीं है, ठीक है। यानी कि दोस्तों आपको क्या करना है, भले आपका अकाउंट डिटेल सही है लेकिन जो आईएफएससी कोड है क्या पता आपका जो बैंक का आईएफएससी कोड है वो चेंज हो गया हो, तो आप क्या करें अपना जो बैंक का नया वाला आईएफएससी कोड है वो जन आधार कार्ड में और जो स्कॉलरशिप प्रोफाइल है उसमें अपडेट कराएं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक और महत्वपूर्ण अपडेट दिखा देता हूँ कि इसका जो बजट है कितना आया है कितना नहीं आया, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। एक स्टूडेंट के द्वारा यहाँ पर है जो कंप्लेन की गई थी समाज कल्याण विभाग में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके द्वारा दी गई सूचना अधूरी है, आवेदन बिल प्रोसेस प्रक्रिया में है, यानी कि बजट अभाव में अभी भुगतान नहीं हो पाया है, बजट की मांग निदेशालय स्तर से कर दी गई है, जैसे ही बजट प्राप्त होता है प्रार्थी को छात्रवृत्ति का भुगतान है वो कर दिया जाएगा। पोर्टल पर संशोधन की प्रक्रिया के बाद जल्दी एसएनए अकाउंट के माध्यम से कुछ दिनों में है जो बजट उपलब्ध के अनुसार है जो भुगतान करवाने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है। निरंतर भुगतान किया जा रहा है, जैसे ही अगला बजट प्राप्त होगा भुगतान हो जाएगा। छात्रों को ये सुझाव दिया जाता है वह अपने बैंक अकाउंट में कम से कम 500 से लेकर 1000 का बैलेंस रखें, जिससे कि उनका बैंक अकाउंट है वो भुगतान प्राप्त कर सके। कृपया अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर प्राप्ति मैसेज का अवलोकन करते रहें अथवा ऐप स्टेटस मोबाइल ऐप से है जो आप क्या करें अपना जो स्टेटस है वो चेक करते रहें। अतः प्रकरण को निस्तारित करवाने का श्रम करें। दोस्तों यहाँ पर किसी स्टूडेंट द्वारा है जो ये कंप्लेंट की गई थी, तो यहाँ पर डिपार्टमेंट की तरफ से ये दोस्तों रिप्लाई आया है। इसमें बताया गया है कि जो आपका बजट है बिल यानी कि प्रोसेस में है, जो समाज कल्याण विभाग का जो बिल है, जो आपका छात्रवृत्ति का कुल जो बजट है उसका है जो बिल भेज दिया गया है, यानी कि इतनी जिलों की इतनी स्कॉलरशिप बकाया है वो बिल भेज दिया गया है निदेशालय स्तर पर। तो वहाँ से दोस्तों जैसे ही बजट इशू होगा तब दोस्तों आपको स्कॉलरशिप है जो आ, मिलना शुरू हो जाएगी अगले बजट के अकॉर्डिंग। लेकिन जिन जिलों के पास पहले से बजट उपलब्ध है वो है जो स्कॉलरशिप आपके अकाउंट में क्रेडिट कर रहे हैं। काफ़ी सारे डीएलओ है जो स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। यानी कि दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि 2021-22 की जो 40 परसेंट स्कॉलरशिप है उसमें से काफ़ी सारे स्टूडेंट ने मेरे पास व्हाट्सएप, इसके अलावा काफ़ी सारे वीडियो के नीचे जो कमेंट किए थे कि सर हमारी 40 परसेंट स्कॉलरशिप तो आ गई है, लेकिन जो 60 परसेंट स्कॉलरशिप है वो कब तक आएगी। तो 60 परसेंट के लिए यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि 60 परसेंट स्कॉलरशिप आपकी केंद्र सरकार डिस्ट्रीब्यूट करेगा, लेकिन 40 परसेंट है जो जिन डीएलओ के पास बजट है वो क्रेडिट कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने आपको पाँच पॉइंट बताए हैं, जैसे कि आपका बैंक का आईएफएससी कोड, साथ ही में अगर आप डिस्ट्रीब्यूट बता रही है तो आपको वही बैंक डिटेल आपको अपडेट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि बजट है जो जल्दी इस मंथ का जो बजट है वो जारी होने वाला है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपने सबसे पहले आपको बैंकिंग डिटेल जन आधार कार्ड में अपडेट करना है और उसके बाद आप क्या करें, उस बैंक अकाउंट में आप क्या करें, जो आपका आधार कार्ड है वो लिंक करवा लें, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों 40 परसेंट स्कॉलरशिप तो आपकी स्टेट गवर्नमेंट क्रेडिट कर देगी, लेकिन 60 परसेंट स्कॉलरशिप है वो आपकी आधार बेस्ड अकाउंट में आएगी, यानी कि जिस भी अकाउंट में आपका आधार कार्ड लिंक होगा उस अकाउंट में आएगी। तो यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि 40 परसेंट स्कॉलरशिप लेने के साथ साथ आपको 60 परसेंट भी लेना है, तो अपना जो भी बैंक अकाउंट है उसमें आधार कार्ड को लिंक करना है, ठीक है। यहाँ पर साथ ही आपको ध्यान रखना है कि स्कॉलरशिप में जो भी आपने बैंक अकाउंट नंबर दे रखा है उसमें आप कम से कम पाँच सौ रुपये या फिर हज़ार रुपये तक का आप बैलेंस रखें। यहाँ पर डिपार्टमेंट ने स्पष्ट किया है कि अगर आप अपने स्कॉलरशिप वाले अकाउंट में पाँच सौ या हज़ार रुपये का बैलेंस नहीं रखते हैं तो यहाँ पर आपकी स्कॉलरशिप है जो उस अकाउंट में क्रेडिट नहीं होगी, ठीक है। तो ये आपको मैंने महत्वपूर्ण पॉइंट बता दिए हैं। अपना नया वाला आईएफएससी कोड आपको अपडेट रखना है, साथ ही उसमें पाँच सौ से लेकर हज़ार रुपये आपको रखना है और यहाँ पर आपको जो बिना लिमिट वाला अकाउंट है वो आपको है जो दे के रखना है। इसके अलावा उसमें जो आधार कार्ड है वो लिंक करना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और दोस्तों स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.